हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे। चलिए आज हम बात करेंगे एड़ी में दर्द क्यों होती है, एड़ी में सूजन क्यों होती है। डॉक्टर आपको बोल देते हैं कि एड़ी की हड्डी बढ़ गई है तो क्या उपचार करें, इसी की जानकारी के बारे में हम लोग लेकर आए हैं। सुबह पेशेंट आके कहेगा <clears throat> कि सुबह पैर रख नहीं पाते हैं, इतनी टीस मारती, इतनी एड़ी में सूजन होती है, इतनी कांटे के जैसे चुभने जैसी दर्द होती है, तो इसके लिए क्या करें? तो इसके लिए पहले हम कारण जानेंगे। तो उसका स्ट्रेस फ्रैक्चर, मतलब स्ट्रेस फ्रैक्चर भी एक कारण है होने का। और उसका जो होता है आपको tarsal tunnel syndrome, tendo Achilles, vitamin D deficiency होने का कारण है। यदि विटामिन डी की कमी आपके शरीर में हो गई है तो वो भी एक कारण है एड़ी में दर्द होने की। और ख़ास करके जिनको यूरिक एसिड बढ़ जाती है उस कंडीशन में भी पेशेंट को ये एड़ी में दर्द होने की संभावना होती है। और खास करके टार्सल टनल सिंड्रोम तो है ही, है ना। प्लांटर बर्साइटिस, प्लांटर बर्साइटिस जो है ये भी बहुत अच्छा रोल पैदा करता है ये दर्द लाने का। उसमें क्या होता है, वहाँ के बरसे में होता है सूजन हो जाती है, इन्फ्लामेशन हो जाती है, रेडनेस हो जाती है, तो बहुत ज़्यादा दर्द होती है। पेशेंट आएगा तो कंप्लेन क्या करेगा, बहुत ज़्यादा दर्द होती है एड़ी में, पैर रख नहीं पाते हैं। सुबह दर्द मतलब सुबह उठते ही बहुत ज़्यादा दर्द हो जाता है, थोड़ा देर चलते हैं फिर मोमेंट करने से थोड़ा रिलैक्स हो जाता है। इस तरह की परेशानी हो, रेडनेस हो, दर्द हो, असहनीय दर्द हो, छूने नहीं देता हो, लगेगा एड़ी में कुछ फूला हुआ जैसे कुछ है भरा हुआ, ये कुछ लक्षण देखने को मिलेगा। तो हम क्या करेंगे, चलिए इसकी जानकारी के लिए आप मेरे चैनल बने रहने के लिए मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह के नई जानकारी आपको मिलते रहें। चलिए आगे हम जानते हैं इसका होने के बाद क्या उपचार लें। तो होम्योपैथी में इसके लिए बहुत ही कारगर दवाई है आपको भेलेरियाना, भेलेरियाना दो सौ पावर में दो दो बूंद करके तीन बार दीजिएगा। और खास करके इसके साथ ही देना है एमोन म्यूर, एमोन म्यूर तीस पावर में दो दो बूंद करके तीन बार दीजिएगा। और खास करके जब पेशेंट बोले को उनको एड़ी में दर्द हो रही है, एड़ी में बोनी ग्रोथ हो गई है, हड्डी बढ़ गया है, तो कैलकेरिया फ्लोर सिक्स एक्स में पाँच पाँच टेबलेट करके भर दिन में तीन बार दीजिएगा। किसी तो भी तरह का बोनी ग्रोथ हो गया, एड़ी में दर्द हो गया, असहनीय दर्द हो रहा है, सुबह जगते ही परेशानी बढ़ जाती है, कोई भी तरह कंप्लेन के लिए ये दवाई लेने के बाद बहुत ही कारगर रिजल्ट है। इसको आप लेके देखिए, बहुत कारगर रिजल्ट है। धन्यवाद।